नमस्कार, ओम शांति। बातें हमारे काम की में आज फिर मैं आपका एक बार स्वागत करती हूँ। मित्रों, बातें हमारे काम की, बहुत सारी बातें होती है। कौन सी कौन सी बातें ऐसी होती है जो हमारे जीवन यात्रा में काम लेकर आती है या जीवन यात्रा में साथ चलती है। कोई चीज़ें ऐसी होती है सीख कर हम आगे जाते हैं, कोई चीज़ें ऐसी होती है जो हमें सीखने के लिए मजबूर कर देती है, और कोई बातें ऐसी होती हैं जब हम दूसरों को देखकर सीखते हैं। हमारा ये कार्यक्रम जो है बातें हमारे काम की, इसमें मेन बात या बहुत ही महत्वपूर्ण बात ये है कि इसमें बहुत ही अनुभवी व्यक्ति हमारे इस कार्यक्रम में आते हैं और कार्यक्रम में आके अपना अनुभव हमें बताते हैं कि कैसे हमने अपना जीवन व्यतीत आज दिन तक किया। और ख़ासकर सबसे बड़ी बात यह है कि ब्रह्मा कुमारी जीवन जीने के बाद उनको क्या अनुभव प्राप्त हुआ, वो बातें हमारे जैसे अन-, हमें हमारे मेहमान बताते हैं, उसको सीखने के बाद भी अगर हमने उन बातों को फॉलो नहीं किया तो शायद ही जीवन में ऐसी चीज़ हमसे छूट जाती है जिससे हम आगे नहीं बढ़ पाते हैं। फिर हम अपने आप को दोषी देते हैं कि यार मेरे से ऐसे क्या छूट गया, क्या मुझे चाहिए था। वो चीज़ हम इस कार्यक्रम में लेके आते हैं जिसे हम सुनते हैं, समझते हैं, देखते हैं, उन व्यक्तियों को देखते हैं कि ये जीवन कैसे व्यतीत कर रहे हैं। आज हमारे इस कार्यक्रम में पधारे हैं ब्रह्मा कुमार नथमल भाई जी, जो उड़ीसा से हैं। वो उनका जन्म राजस्थान में 1954 में हुआ था और उनकी विशेष बात यह है कि लोग अपना जीवन, अपने जीवन को बढ़ाने के लिए बहुत दूर-दूर तक स्थानों में जाते हैं। उन्होंने अपना बिजनेस शुरू करने के लिए 1971 में, अ, उड़ीसा गए थे। और देखिए बात यह है कि उसमें 1973 में उन्होंने ब्रह्मा कुमारी का एक जो कहते हैं कि ईश्वरीय जीवन कैसे व्यतीत करना है, इन बहुमूल्य बातों को कैसे जानना है, उन्होंने जाना, समझा, देखा और व्यतीत भी किया। तो उसी, उस 1973 से लेके आज दिन तक प्रजापिता ब्रह्मा कुमारी ईश्वरीय विश्वविद्यालय में समर्पित रूप से सेवाएं दे रहे हैं। आइए उनका इस कार्यक्रम में हम स्वागत करते हैं और जानने की बहुत ही गहरी गुह्य बातें जानने की कोशिश करते हैं कि वो हमें हमारे जीवन को जीने के लिए क्या-क्या बातें समझाते हैं। आइए स्वागत करते हैं ब्रह्मा कुमार नथमल भाई जी का। भाई जी, बातें हमारे काम की में आपका बहुत बहुत स्वागत है।
ओम शांति। आपका भी बहुत बहुत धन्यवाद है, आपने हमें याद किया।
ओम शांति भाई जी।
आपका हमने एक जैसे आपका जीवन है वो जी रहे हैं, वो हमने पढ़ा। आपने कहा कि मैं एक मेरा जीवन जो आ, मेरा जो जन्म हुआ था वो राजस्थान में हुआ था और आप आजकल उड़ीसा में मतलब बहुत सारी बातें हैं जो मैं बहुत तरीके से लूँगी, लेकिन आपने कहा कि बिज़नेस को लेकर आप 1971 में उड़ीसा गए थे। तो एक नया शब्द आए, नया जैसे देखे हैं हम कहीं बाहर की जगह में जाते हैं, दिल्ली जाते हैं, मुंबई जाते हैं, तो आपने उड़ीसा ही क्यों चुना?
उड़ीसा में हमारे कुछ रिलेटिव्स रहते थे, तो सहज होता है, कोई रिलेटिव परिचित व्यक्ति मिल जाता है तो बिजनेस करने में बहुत सहज होता है।
अच्छा। हम्म। अच्छा।
तो उसी रीति से हम उड़ीसा को चुना।
तो ऐसा क्या बिजनेस मतलब या फिर नौकरी करना था या बिजनेस अपना? शुरू।
हमने अपना बिजनेस स्टार्ट किया।
अच्छा।
हमारे मामा जी के साथ में मिल कर के हमने कपड़े का बिजनेस स्टार्ट किया।
हम्म।
तो वहाँ पर जब इस बिजनेस कर रहे थे, उसी दौरान प्रजापिता brahmakumaris ईश्वर विश्वविद्यालय वहाँ पर खुला ही था, जस्ट 73 में।
जी। 1973 में, 3 में।
तो दो साल हमने बिजनेस को संभाला। उसके बाद में ईश्वर विश्वविद्यालय जहाँ हम रहते थे उससे थोड़ा ही आगे, करीब समझ तो एक किलोमीटर भी नहीं होगा, आधा किलोमीटर के अंतर में, तो नई ब्रांच वहाँ खुली थी।
हम्म, हम्म। हम्म, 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 हम्म। जी।
तो हमने भी एक क्यूरियोसिटी हुई कि यहाँ क्या आध्यात्मिकता की बातें बताई जाती हैं, क्योंकि जीवन में शुरू से ही आध्यात्मिकता के प्रति रुचि रही और हम कुछ दोस्त थे, हमने बचपन में ही प्रॉमिस कर लिया था कि हमें देश की सेवा करनी है, हमें शादी नहीं करनी है।
हम्म, हम्म। हम्म, हम्म।
क्यों शादी नहीं?
अच्छा, आपने पहले से ही डिसाइड कर लिया था।
डिसाइड किया हुआ था।
अच्छा।
तो क्या करना है ना, एक गौ माता की सेवा करना है, एक धरती माता की सेवा करना है, एक अपनी जन्मदात्री की सेवा करना है। ये तीन हमने मंत्र बचपन से ले रखे थे।
हम्म। हम्म।
तो उसके बाद में जब जब वहाँ पर ये आश्रम अर्थात आध्यात्मिक संस्था के पास में जब गए तो हमारे को लगा कि ये एक अच्छा फील्ड है कि जो हमने तीन मंत्र ले रखे हैं उसको आगे बढ़ाने के लिए, तो हमारी रुचि बढ़ गई।
हम्म, हम्म, हम्म। उसको आगे ले जाने के लिए, बिल्कुल। तो ये 73 में, लेकिन उस टाइम देखा जाए तो अ, 1954 से लेके 1973 तक एक एज देखी जाती है तो 20 या 22 या ऐसे कुछ एज होती है। तो उस टाइम, उस समय बंदा, बच्चा ये सोचता है, युवा ये सोचता है कि मुझे कुछ करना है, मुझे अ, अपना परिवार देखना है, अपने परिवार के साथ रहना है, मुझे पढ़ाई करनी है, आगे बढ़ना है। आपने ये डिसाइड कर लिया कि मुझे ये अ, जो ज्ञान, आध्यात्मिक ज्ञान लिया, तो क्या
नहीं, हमने दोनों चीज़ों को महत्व दिया। हमने ये भी सोचा कि बिजनेस भी करेंगे और एक आध्यात्मिकता की तरफ भी आगे बढ़ेंगे।
हम्म। अच्छा।
लेकिन फिर कुछ परिस्थितियाँ ऐसी आई कि मामा जी ने कहा कि आपको एक ही रास्ता चुनना है,
हम्म।
या तो आप बिजनेस करिए या फिर आध्यात्मिकता की तरफ आप बढ़िए।
या तो आध्यात्मिक। हम्म।
तो हमने कहा कि ये बिजनेस जो है वो तो पेट को पालने के लिए सिर्फ है। आज हम कितना भी बड़ा बिजनेस करेंगे, लाखों का, करोड़ों का, अरबों का, उससे भी बहुत सारे ऊपर भी हैं लोग,
हुँ, हुँ, हुँ।
तो उसमें तो हम हंड्रेड परसेंट तो सफलता को प्राप्त नहीं कर पाएंगे।
बिल्कुल, बिल्कुल, बिल्कुल।
लेकिन आध्यात्मिकता की तरफ अगर बढ़ते हैं तो हम अनेक लोगों को मार्गदर्शन दे सकते हैं, अनेक अनेक आत्माओं का जीवन बना सकते हैं।
हुँ, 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 हुँ। हुँ, बिल्कुल।
बिजनेस से पैसा कमा सकते हैं, लेकिन लोगों को जीवन परिवर्तन करने के लिए उसमें कोई भी रास्ता नहीं है।
तो आपने अपने परिवार को कैसे हैंडल किया फिर?
तो फिर हमारे जो पेरेंट्स और जो हमारे छोटे भाई, उन सबको हमने समझाया कि देखिए हम लौकिक में पांच भाई हैं, तो हमने समझाया कि बिजनेस तो सारे कर रहे हैं और करते रहेंगे, लेकिन हमने इस चीज़ को चुना है, इसमें क्या होगा कि आप लोगों की भी उन्नति होगी और मेरी तो है ही है, और साथ साथ में देश की भी उन्नति होगी, समाज की भी उन्नति होगी।
हुँ, हुँ, हुँ। अच्छा। हुँ। हुँ।
क्योंकि आज जो समय चल रहा है, आज का जो दौर चल रहा है, उसमें मानव जो है ईर्ष्या, द्वेष, आलस्य, भय, इन सब विकृतियों के कारण धीरे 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 उसके मन मन में जो है वो तनाव रहता है, बीमारियां बढ़ती हैं।
हुँ।
तो उनका केवल दवाई दे करके ही इलाज नहीं है, लेकिन आध्यात्मिकता की तरफ उनको अगर ले जाते हैं तो उनके मन के अंदर एक शुद्धता, पवित्रता, सादगी जीवन में आती है।
जी, बिल्कुल, बिल्कुल। हुँ, हुँ, हुँ।
तो उससे क्या है कि मनुष्य का जीवन जो है, मन जो है, स्वस्थ बन सकता है।
तो एक सेकंड के लिए भी आपका जो कदम है या आपका जो विश्वास है, थोड़ा-सा भी डगमगाया नहीं कि मैं जा तो रहा हूँ, क्या मेरा जीवन सही रहेगा या मतलब ठीक है बस निकल पड़ा?
बचपन से ही मुझे भगवान के प्रति आस्था थी
अच्छा।
और जिसको कहते हैं कि अटूट विश्वास था कि मेरे साथ बचपन से ही कि मेरे साथ वो ईश्वरीय शक्ति कार्य कर रही है।
विश्वास था। हुँ।
मैं बचपन में जब पढ़ता था उस समय भी अचानक एक बार मेरे साथ में वो घटना मुझे याद आ रही है कि मैं स्कूल से वापस आकर के थोड़ा सा हल्का सा रेस्ट कर रहा था।
जी।
अचानक मुझे जैसे कोई कह रहा है कि उठो, तुम कौन हो, तुम एक आत्मा हो, आत्मा अजर अमर अविनाशी शक्ति है, तुम उस परमात्मा के बच्चे हो, तुम्हें बहुत कुछ देश के लिए करना है, समाज के लिए करना है।
अच्छा। हुँ। हुँ।
तो उसी समय से जैसे कि मेरे को एक निश्चय हो गया कि मेरा जीवन जो है वो सिर्फ अपने लिए और परिवार के लिए नहीं है, पूरे विश्व समाज के लिए है, पूरे विश्व के लिए है।
पूरे समाज के लिए। हुँ।
और उसी दिन से मेरे मन में ये ललक थी, आस थी कि उस कार्य में मुझे सहयोग देना है। और जब मुझे ये फील्ड मिला, जब ये प्लेटफार्म मिला, जब ये मुझे जानकारी मिली, तो मेरा मन आगे बढ़ता ही गया, क्योंकि पीछे का जो क्वेश्चन ही नहीं आया कि मेरे को यहाँ क्या होगा, क्योंकि मुझे ये लगा कि यहाँ तो परमात्मा स्वयं पढ़ा रहे हैं।
हुँ। हाँ। हुँ।
और जो मैंने बचपन में एक दिन देखा था जो मेरे सामने जो बात आई थी वो लगा कि ये साकार होने जा रही है।
बात आती। हुँ।
तो इसलिए कुछ भी बातें संसार में आई, परिवार वालों ने भी कहा, लेकिन मैंने उनको बहुत अच्छी तरह से, एक बार तो ऐसा भी हुआ कि मुझे एक टेस्ट करने के लिए एक साधु आया।
अच्छा, जी।
हाँ तो क्योंकि बचपन में जब हम बाहर निकल गए तो पेरेंट्स को लगा कि इसकी शादी करनी चाहिए, तो हो सकता है इसका मार्ग बदल जाए।
हुँ।
तो एक साधु को बुलाया, तो साधु ने मेरे को ऐसे तीन मिनट तक दृष्टि देता रहा, मैं भी उसको दृष्टि देता रहा।
अच्छा।
लास्ट में वो हमारे पेरेंट्स को कहता है कि इसको एक बहुत बड़ी शक्ति मिली है, मेरी विद्या इस पे काम नहीं कर रही है, इसलिए एक बहुत बड़ी आध्यात्मिक शक्ति इसके पास है और ये जो मार्ग में जा रहा है बहुत सच्चा मार्ग है, इसलिए आप इसमें रुकावट डालेंगे तो आपका ही नुकसान होगा।
अच्छा। हुँ।
तो तब से उनको भी एक पक्का निश्चय हो गया कि एक अच्छा कार्य कर रहा है और उनकी तरफ से वो भी मेरे को कोई दिक्कत नहीं आई, उनका सहयोग मिला।
मतलब आपका एक हाँ, वही आपका एक विश्वास था उम, परमात्मा के प्रति, चाहे कोई भी परिस्थिति आए हुँ, अभी भी है।
हम्म। विश्वास था नहीं, विश्वास आज भी है।
बिल्कुल, बिल्कुल, अभी भी है।
और इसीलिए मैं कभी भी मेरा चौबीस घंटा जो है अलर्ट रहता हूँ, क्योंकि मैंने तीन चीज़ जीवन में सीखी है, एक्टिव, अलर्ट एंड एक्यूरेट।
हुँ। क्या बात।
अगर जीवन के अंदर सफलता प्राप्त करनी है, जिस भी फील्ड में जाएं, चाहे आध्यात्मिक फील्ड हो, चाहे लौकिक फील्ड हो, चाहे बिजनेस का फील्ड हो, अगर हमारे साथ में तीनों बातें रहती हैं, एक्टिव, अलर्ट एंड एक्यूरेट, तो आपको कोई भी हरा नहीं सकता है। कितनी भी परिस्थिति जो है वो आपके सामने आएगी, लेकिन वो परिस्थिति झुक जाएगी, आपको झुकने की ज़रूरत नहीं है।
हुँ।
तो ये तीनों बातें मैंने बचपन से सीखी थी और वो आज तक मुझे साथ दे रही हैं।
हुँ। अच्छा।
तो इसलिए मेरे को कभी भी रिंचक भी कभी ये मन में शंका नहीं आई कि मैं जिस मार्ग पे चल रहा हूँ मार्ग ठीक है या नहीं है, और मुझे यही लगा कि यही वास्तविक मार्ग है और उसी मार्ग पर मुझे चलना है।
हुँ। तो आपने ये 3 बातें कही जैसे एक्टिव, अलर्ट और एक्यूरेट।
अलर्ट एंड एक्यूरेट,
तो एक्टिव किस चीज़ में मतलब अपने सारे कार्य में और अलर्ट किस चीज़ में कि मतलब परमात्मा देख रहा है या कुछ ऐसी बात है और अलर्ट अ, ये जो आपने तीसरी बात एक्यूरेट, ये इनका थोड़ा-सा डेफिनेशन हमको
एक्यूरेट जी। देखिए, तीनों चीज़ जो है अपने जीवन में बहुत साथ देती हैं। बहुत बार क्या होता है कि हम एक्टिव नहीं रहते हैं तो हमारे साथ में उसका दूसरा अपोजिट चीज़ जो है लेजी आ जाता है, लेजीपना।
ओह! अच्छा।
तो हमें किसी भी कार्य को करने के लिए एक्टिव रहना ज़रूरी है।
हुँ।
तो हम आध्यात्मिक फील्ड में हैं तो आध्यात्मिक फील्ड में भी कभी भी कोई भी सेवा आती है, अगर हम उसमें थोड़ा सा आलस्य ले, जिसको हम लेजी कहते हैं, आलस्यपन दिखाएंगे तो वो सेवा का ऑफर दूसरे के पास चला जाएगा।
जी, जी, जी। चला जाएगा। बिल्कुल, बिल्कुल।
तो हमारा जो नंबर बनना था वो नंबर दूसरे के पास चला गया।
हमारे पास हो।
मेरा जो भाग्य बनने का था वो दूसरे के पास चला गया।
हम्म।
भगवान चांस हर एक आत्मा को देता है, लेकिन वो अगर उसको स्वीकार नहीं करता है उस समय और कोई छोटी मोटी बहाना कर देता है, उसमें पीछे रहता है आलस्य।
अच्छा।
तो मैंने बचपन से सीखा, उसको जीवन में उतारा कि मुझे 24 फोर आवर्स एक्टिव रहना है, 24 फोर इंटू सेवन।
हम्म।
तो इसलिए आज तक मुझे कभी भी कोई भी चीज़ का ऑफर मिला, चाहे मुझे आता हो या नहीं आता हो, मैंने उसको स्वीकार किया। क्यों स्वीकार किया?
हम्म।
क्योंकि जो अगर मेरे को बात समझ में नहीं आती है, जो मैंने सीखा नहीं है, वो भगवान मुझे सिखाएगा, वो बड़े मुझे सिखाएंगे, मैं उसको एक्टिवली पार्ट प्ले करूँ।
करूँगा, करूँ।
दूसरा है कि अलर्ट।
अलर्ट।
अलर्ट अगर व्यक्ति नहीं रहता है तो उसके जीवन में भी कभी न कभी धोखा आ जाता है। तो इसलिए हमें अपने जीवन में हमेशा अलर्ट रहना चाहिए, क्योंकि आपकी टांग खींचने वाले, आपको पीछे धकेलने वाले हजारों लोग आएंगे जीवन के अंदर।
हम्म। हम्म।
तो इसीलिए देखिए, अलर्ट एक ऐसी चीज़ है कि आपको सतर्कता दिला देती है और आपको पता चल जाता है कि अभी ये चीज़ आने वाली है, जब आप अलर्ट होंगे। अगर अलर्ट नहीं होंगे तो आपको कभी भी जीवन में धोखा मिल सकता है। तो इसलिए अपने जीवन में हमेशा अलर्ट रहता हूँ, चाहे कोई भी फील्ड हो, कैसी भी बात हो, कहीं पर भी हो, कहीं मैं जा रहा हूँ, कहीं भी आ रहा हूँ, तो मेरे को हमेशा एक अलर्ट बना रहता है। और तीसरी बात है एक्यूरेट। जो कुछ भी हमें पार्ट बजाने को मिला है, चाहे मुझे झाड़ू लगाने का पार्ट मिले, चाहे भाषण करने का पार्ट मिले, चाहे किसी बड़े व्यक्ति से पार्ट मिलने का पार्ट मिले, जो भी पार्ट मिले उसको महीनता से एक्यूरेट बजाएं।
हम्म, निभाना है।
तो क्या होता है, उसमें आपकी सफलता समाई हुई है।
हम्म।
किसी ने अगर आपको टाइम दिया दस बजे और आप आराम से हिलते डुलते या साढ़े दस बजे पहुंचेंगे, तो उसके मन में एक इम्प्रेशन क्या छोड़ा आपने कि ये व्यक्ति एक्यूरेट नहीं है।
हम्म। हम्म, बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल।
और मेरे साथ मेरे साथ में ऐसे कई घटनाएं कई बार हुई हैं।
हम्म।
तो मैंने उनको हमेशा ये पाठ सिखाया कि जीवन में एक्यूरेसी बहुत ज़रूरत है।
बिल्कुल।
और आज तक मैं एक्यूरेट रहता हूँ किसी भी कार्य के अंदर कभी भी। तो इस बातों का मुझे बहुत अच्छा सहारा मिला और इसलिए मैंने आज तक जो है कभी पीछे मुड़ के नहीं देखा।
लेकिन आज देखा जाए तो आजकल जहाँ तक है योग के लिए बहुत अ, एक जैसे आपने बोला अलर्ट एक्यूरेट मतलब एक पावर होनी चाहिए, वो आपको योग से क्या अनुभव हुआ, क्या पावर मिली? स्पेशली।
brahmakumaris में जब हम गए तो उस समय उसके पहले तो हम योग शब्द इतना केवल सुनते थे, लेकिन जीवन में अनुभव नहीं था।
हम्म। अच्छा।
क्योंकि हठ योग तो मैंने कभी जीवन में किया नहीं।
किया नहीं, जी।
तो brahmakumaris में सेवेंटी थ्री में जाने के बाद में मुझे जो योग सिखाया गया उसका नाम है राजयोग।
हाँ जी।
तो राजयोग सीखा मतलब परमात्मा से कैसे कनेक्ट करना है अपनी आत्मा को।
हम्म।
तो जब हम परमात्मा से अपनी आत्मा को कनेक्ट करते हैं तो परमात्मा की जो शक्तियां हैं, पवित्रता की शक्ति है, शांति की शक्ति है, सुख की शक्ति है, जो भी शक्तियां परमात्मा के पास हैं वो शक्तियों का संचार होने लगता है और उस शक्तियों के आधार से आत्मा के अंदर वो संस्कार बनने शुरू होते हैं।
हम्म। ओके।
तो जब संस्कार हमारे बन जाते हैं तो फिर हमें उसमें आनंद आता है।
हम्म।
और जीवन के अंदर हर एक व्यक्ति जो है वो आनंद प्राप्त करने के लिए स्थूल बातों को लेता है।
जी, बिल्कुल।
वो खाने में आनंद लेता है, पहनने में आनंद लेता है, बाज़ार में घूमने में आनंद लेता है, पर्यटन स्थल में जाने में आनंद लेता है।
हम्म।
लेकिन ये सारे आनंद जो हैं वो थोड़ी देर के लिए हैं। ये दुनिया के जो भी आनंद हैं, स्थूल आनंद हैं, ये थोड़ी देर के लिए हैं। लेकिन ये आध्यात्मिक आनंद जो है परमात्मा के राज्यों के द्वारा मिलता है।
माध्यम।
क्यों?
हम्म।
क्योंकि परमात्मिक जो शक्तियां हैं, परमात्मा के पास जो शक्तियां विद्यमान हैं, सहन शक्ति है, पवित्रता की सत्यता की शक्ति है, ईमानदारी, जो भी परमात्मिक शक्तियां हैं, उनका जब हमारे पास में मिलना शुरू हो जाता है, क्योंकि परमात्मा एक फाउंटेन की तरह है, जैसे फाउंटेन से जो है जल प्रवाह होता है, तो वैसे ही परमात्मा को जब हम पर, मन लगाते हैं उसके साथ, तो परमात्मिक शक्तियां हमारे ऊपर उतरना शुरू होती हैं।
हम्म।
तो उन परमात्मिक शक्तियों के आधार से हमारा मन इतना शांत होने लगता है और ये लगता है कि जो कुछ पाना था सो पा लिया।
हम्म।
तो हमारी मन और बुद्धि कहीं भटकती नहीं है, मन और बुद्धि को ठिकाना मिल जाता है और उस परमात्मा की शक्ति के आधार से हमारे को हर चीज़ में भरपूरता का अनुभव होता है।
हम्म, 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 हम्म। मतलब ये हमें राजयोग के द्वारा।
यही राजयोग के, राजयोग माने ही परमात्मा से कनेक्ट करना।
हम्म।
राजयोग कोई दूसरी चीज़ का नाम नहीं है।
बिल्कुल।
राजयोग मतलब है कि हम अपने कार्य को करते हुए, कार्य व्यवहार में रहते हुए योग करना और हमारे मन को और बुद्धि को परमात्मा से कनेक्ट करना, उसी को ही कहा जाता है राजयोग। इसमें कोई स्थूल चीज़ों का लेन देन नहीं है।
बिल्कुल, बिल्कुल।
आप कोई वस्त्र कैसे पहनते हैं वो ज़रूरत नहीं है।
हम्म।
आप कोई भी चीज़ को कैसे भी कर सकते हैं। आप वाइट वस्त्र पहन सकते हैं, कलर वस्त्र पहन सकते हैं। जैसे आपने कलर पहन करके भी आप राजयोग सीख सकते हैं।
हम्म। बिल्कुल, जी, ज़रूर।
हमने वाइट पहन करके, वाइट तो हमारी एक जो जैसे कहते हैं कि यूनिफॉर्म है, brahmakumaris की यूनिफॉर्म है, वास्तव में वाइट में भी सात रंग मिले हुए हैं।
हाँ, हाँ, हाँ। जैसे आपने बोला कि वाइट वस्त्र पहनकर या फिर कलरफुल वस्त्र पहनकर, जैसे अ, हम 7 दिन का कोर्स जो आपके brahmakumaris में करवाया जाता है, तो अ, लोग अक्सर ये पूछते हैं कि क्या ये फ्री है? क्या ये कॉस्ट नहीं लगता है इसमें? तो बाहर की दुनिया में जो कॉस्ट लगता है और इस brahmakumaris में जो आप फ्री 7 डे का कोर्स करवाते हैं, मतलब ये परमात्मा के द्वारा ही ऐसा होता है या फिर एक नियम है कि हम कोर्स नहीं लेते? मतलब अर्थ नहीं थोड़ा समझ में आया इसमें।
brahmakumaris का जो स्थापन करता है, brahmakumaris का जो जिसको हम कहते हैं कि फाउंडर जो है, वो कोई व्यक्ति विशेष नहीं है।
जी। जी। हुँ, परमात्मा।
व्यक्ति विशेष के द्वारा ज़रूर शुरू हुआ है, लेकिन ये परमात्मा का कार्य है।
हुँ।
और परमात्मा को हम क्या कहते हैं? पिता, परम पिता परमात्मा।
बिल्कुल। हुँ।
तो पिता कभी बच्चे से आशा नहीं रखता है, पिता हमेशा देने की वृत्ति होती है।
हुँ।
तो परमात्मा के पास में जो ज्ञान धन है, ज्ञान का जो खजाना है, पवित्रता का जो खजाना है, तो हर एक बाप के मन में इच्छा होती है कि मैं मेरे बच्चे को सब कुछ दे दूं।
जी, जी, बिल्कुल।
मेरे पास जो कुछ भी है दुनिया के अंदर भी हर एक पिता चाहता है कि मैं भले ही पियोन की नौकरी करता होगा, लेकिन उसके मन में आशा होगी कि मेरा बच्चा जो है वो आई ए एस अफसर बने, डॉक्टर बने, इंजीनियर बने।
हाँ, जी, जी।
मेरे को हमेशा ये रहेगा कि मेरा बच्चा मेरे द्वारा किसी प्रकार की तकलीफ ना हो, खुद भूखा रहेगा।
हुँ।
तो ये तो परमात्मा का कार्य है। यहाँ तो शिक्षा देने वाला परमात्मा है, तो वो फीस कैसा लेगा, फीस की क्या ज़रूरत है। बाकी ये जो ईश्वरीय कार्य जो चल रहा है, वो कार्य तो चलता है जब व्यक्ति के अंदर परिवर्तन आने लगता है तो उसके मन में विचार आते हैं, क्योंकि उसकी जो बुराइयां हैं, पान, बीड़ी, सिगरेट, सिनेमा, जो भी कुछ, शराब आदि जो भी कुछ है, वो अपने आप उसका बदल जाता है।
जी, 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 जी। हुँ, हुँ, हुँ।
क्योंकि उसके अंदर आध्यात्मिक शक्ति की जागृति जब आ जाती है तो मन को एक मंदिर समझता है, जीवन को एक मंदिर समझता है।
हुँ। हुँ।
मंदिर के अंदर कभी भी किसी ने भी जो है वो शराब का भोग नहीं लगाते हैं,
जी, बिल्कुल।
मंदिर के अंदर कभी भी मांस का भोग नहीं लगाते हैं। तो जब हमने शरीर को एक मंदिर समझा, मन को मंदिर समझा, तो उसकी आदतें स्वतः छूट जाती हैं, कहना नहीं पड़ता है। जब उसकी आदतें स्वतः छूट जाती हैं, उसका जो धन जो व्यर्थ जा रहा था, उसका दिमाग चलता है कि जिस कारण, जिस शक्तियों के कारण मुझे जो लाभ मिला, तो मैं उसमें से अगर कुछ ईश्वरीय कार्य में लगा देता हूँ तब भी मेरी तो बचत है, मेरा तो घाटा नहीं है, मुझे तो फायदा हो रहा है।
लाभ मिल रहा है। हम्म, हम्म। बिल्कुल। हम्म।
तो ये जब भावनाएं उसकी बढ़ जाती हैं तो उसमें से अपना बचत में से कुछ वो कंट्रीब्यूट करने लगता है। इसलिए हमने कभी मांगने की जरूरत नहीं पड़ती है।
तो आ, क्या ये राजयोग का कुछ दो या तीन मिनट आप हमारे दर्शकों को या मुझे कुछ अनुभूति दे सकते हैं?
ज़रूर दे सकते हैं। तो अभी हम राजयोग का थोड़ा सा दो मिनट के लिए अभ्यास करते हैं।
जी। बिल्कुल।
तो चलिए, सबसे पहले हम अपने आप को इस देह से अलग करें। मैं शरीर नहीं, एक आत्मा हूँ। आत्मा ज्योति स्वरूप है और अपने आप को भ्रिकुटी में स्थित करें। मैं centre point of the forehead उसमें स्थित होकर के धीरे धीरे इस शरीर से अलग अपने आप को समझें। मैं एक ज्योति बिंदु आत्मा हूँ। आत्मा शांत स्वरूप है, आनंद स्वरूप है, पवित्र स्वरूप है, सुख स्वरूप है, ज्ञान स्वरूप है, शक्ति स्वरूप है। अब मैं धीरे धीरे अपनी आत्मा को इस चांद सितारों के पार उस परम ब्रह्म जहाँ पर शांति का सागर, आनंद का सागर, प्रेम का सागर, सुख का सागर, परम पिता परमात्मा निराकार ज्योति का निवास स्थान है। मैं आत्मा धीरे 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 ऊपर की ओर जाती जा रहा हूँ, जाती जा रही हूँ। अब मैं धीरे धीरे उनके पास पहुँच रही हूँ। मुझे इस दुनिया का कोई भी भान नहीं है। अब मैं उसके, उस परम पिता परमात्मा जो प्रेम का सागर है, आनंद का सागर है, पवित्रता का सागर है, उनके समक्ष उपस्थित हो गई हूँ। अब उस ज्योत, परम ज्योति से, परमात्मिक ज्योति से मुझे बहुत सुंदर किरणें मिल रही हैं। मुझे बहुत सुख का अनुभव हो रहा है, मुझे बहुत शांति का अनुभव हो रहा है, मुझे बहुत प्यार का अनुभव हो रहा है। मैं जैसे आत्मा इसमें भरती भरपूर होती जा रही हूँ, उस परम ज्योति को सामने देख करके मुझे बहुत सुंदर अनुभव होने लगा है। अब इस अनुभव को मैं अपने अंदर समाती जा रही हूँ और धीरे धीरे उस अनुभव को अपने अंदर समेट करके फिर इसी साकार दुनिया में अनेक आत्माओं को ऐसे पवित्र वाइब्रेशन देने के लिए, शांति के वाइब्रेशन देने के लिए, पवित्रता के वाइब्रेशन देने के लिए जो आज दुखी हैं, अशांत हैं, उन आत्माओं को शांति देने के लिए, सुख देने के लिए धीरे धीरे मैं आत्मा नीचे उतरती जा रही हूँ। अभी पूरे वायुमंडल में जैसे वो वाइब्रेशन फैलते जा रहे हैं। अनेक तड़पती हुई आत्माएँ, अशांत आत्माएँ उस वाइब्रेशन को रिसीव कर रही हैं। उन वाइब्रेशन के आधार से उनके मन में भी एक आशा की किरण जग रही है कि कोई हमें कुछ मिल रहा है, कोई हमारे लिए कुछ शांति की वाइब्रेशन पहुंचा रहा है। अब मैं धीरे धीरे इस साकार लोक में फिर से अपने इस तन के अंदर प्रवेश करके अनेक आत्माओं की सेवा करने के लिए अपनी आत्मा को फिर से इस शरीर में उपस्थित अनुभव कर रही हूँ। ओम शांति।
ओम शांति भाई जी। बहुत भले ही पाँच मिनट तीन मिनट का था, लेकिन बहुत ही शांत एक वाइब्रेशन आपसे अनुभव हुए हमें और परमात्मा की भी आपने अनुभूति करवाई। मुझे लगता है कि हमारे दर्शकों को ये पाँच मिनट हो सकता है अगर आपने देखा होगा, सुना होगा और किया तो आपको भी अच्छा लगा होगा। भाई जी, आज आपने हमारे इस बातें हमारे काम की में आपने मेन बात हमें जो बताई और अपना अनुभव जो हमें करवाया और जो आपने आज दिन तक किया, उम्मीद है मुझे कि आप हमारे अगले एपिसोड में भी आने का प्रयत्न करेंगे और हम आपसे बातचीत करने का भी प्रयत्न करेंगे। पर इस जो प्रोग्राम में आपने हमें बताया तीन बातें, एक्यूरेट, अलर्ट और एक्टिव, ये बहुत ही हमारे लिए ज़रूरी है।
एक्टिव।
आप हमारे इस कार्यक्रम में आए, आपका बहुत बहुत धन्यवाद।
ओम शांति, धन्यवाद।
ओम शांति।
मित्रों, कोई भी परिस्थिति आती है, कैसा भी हमें आ, कोई भी चीज़ हमें नुकसान देती है, मेन बात हमने आज इस एपिसोड से ये सीखा कि तीन बातें हमारे जीवन में ज़रूर होनी चाहिए, एक्यूरेट, अलर्ट और एक्टिव। अगर ये तीन चीज़ें आपने अपने जीवन में ले आए तो आपको कोई भी परेशानी, कोई भी परिस्थिति पीछे नहीं कर सकती है। कहा जाता है कि सफलता आपका जन्म सिद्ध अधिकार है। वो तीनों चीज़ें आपको सहयोग ज़रूर करेगी। अगले कार्यक्रम में फिर से आपके समक्ष हाजिर होंगे। तब तक के लिए दीजिए इजाज़त। नमस्कार, ओम शांति।